प्यारे बच्चों, मोशन एजुकेशन में आपका स्वागत है। मैं आपका अपना किशन कुमार पाठक आज आपके लिए लाया हूं पाठ सात समाकलन में प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन का भाग दो। कल अपन ने प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन के कई सारे प्रश्न किए थे। यहाँ पर आज अपन कुछ और प्रश्न करेंगे, थोड़े से भारी भारी, यानी कि जिनके अंक भार परीक्षा में ज्यादा होंगे। ठीक है बेटा, देखते हैं बेटा। यहां पर यह दे रखा है फलन का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। एक फलन दे रखा, इसका x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। तो भैया हल देखो आप, i बराबर ये आ गया अपने पास में तीन एक्स प्लस एक और बटे में तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस एक और घात में तीन डी एक्स, ये आ गया सर। अब सबसे पहले अपने को टी मानना पड़ता है। भाई ऐसी कोई चीज हो जो अपने आंखों में चुभ रही हो उसको टी मानो। तो यहां पर क्या है, अपने को दिखाई दे रहा है कि इसका समाकलन संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि हर हर महादेव का कोई सूत्र बना ही नहीं है समाकलन। तो अपन ने क्या काम करा, प्रतिस्थापन के लिए माना कि साहब तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस एक बराबर टी, एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर छह एक्स प्लस दो बराबर डी टी और बटे डी एक्स। लेकिन यहां पर छह एक्स प्लस दो नहीं है, यहां से आपने क्या काम करा, दो कॉमन लिया तो यह आ गया तीन एक्स प्लस एक और डी एक्स बराबर डी टी। अब यहां पर देखिए तीन एक्स प्लस एक डी एक्स बराबर क्या आ जाएगा, डी टी और बटे तीन। अब यहां पर इसकी जगह देखो आप, इसकी जगह तो क्या आ जाएगा, डी टी बटे तीन, ठीक है, और यहां पर अपने टी मान ही रखा है। ये आया अपने पास में तीन एक्स प्लस एक डी एक्स बराबर डी टी बटे तीन। ये आने के बाद में आप देखो, आप ये लाइन लिखनी जरूरी है, प्रतिस्थापन प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर क्या आ जाएगा मेरे लाल? ये आ जाएगा आई बराबर, और यहां पर आ गया एक बटा तीन और डी टी बटे टी की घात तीन। जो डी टी बटे तीन था उसका तीन अपन ने बाहर ले लिया। अब आई बराबर एक बटा तीन, इसका समाकलन करूंगा तो t की घात माइनस तीन प्लस एक, माइनस तीन प्लस एक और प्लस सी। ये आ गया आई बराबर माइनस एक बटा छ और यहां पर आ गया एक बटे टी की घात दो प्लस सी। अब आई बराबर माइनस एक बटे छ। अब t की जगह पर क्या है बेटा? तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस एक और इसकी घात कितनी आ रही है? दो प्लस सी। ये है साहब, कितना आसान सवाल था, ठीक। और देखो आप यहाँ पर ये देखो आप, ये आया मजेदार सवाल, परम आनंद की प्राप्ति हो जाएगी आपको इस सवाल में। कैसे, जरा देखें। ए की घात दो एक्स प्लस एक, ए की घात दो एक्स माइनस एक, यहां पर हल देखें भाई, आई बराबर क्या है? ए की घात दो एक्स और प्लस एक, ए की घात दो एक्स और माइनस एक डी एक्स, ये है सब। अब यहां तरकीब लगानी पड़ेगी क्योंकि यहां पर कुछ भी मान रहा हूं मैं तो वो यहां दिखाई नहीं दे रहा है। मैंने आपको बताया कि टी उसको मानते हैं जिसका अवकलन या विद्यमान होना चाहिए, लेकिन यह अवकलन तो दिखाई नहीं दे रहा। अगर मैं इसको टी मानता हूं तो ये पूरा नहीं दिखाई दे रहा। तो इसके लिए क्या है, मैंने एक तरकीब लगाई। क्या तरकीब लगाई वो देखो आप, कि अंश व हर में, अंश व हर में मैं e के घात x का भाग देने पर, भाग देने पर अंश व हर में मैंने e की घात x का भाग दिया, तो देखो आप ये क्या हो जाएगा बेटा, e की घात x प्लस e की घात माइनस एक्स और बटे में यह आ गया e की घात x और यहां पर आ जाएगा माइनस e की घात माइनस एक्स डी एक्स। देखो आप यहां पर जब मैंने e की घात दो एक्स में भाग लगाया e की घात x का, तो क्या मिलेगा, e की घात x, भाई घात माइनस होगी ना। ऐसे ही एक बटा e की घात x है तो ये हो जाएगा e की घात माइनस एक्स। तो ये चीज मैंने यहां पर कर दी। अब देखो आप यहां पर मैं हर को माना माना e की घात x माइनस e की घात माइनस x, इसको मान लिया मैंने t, क्या मान लिया t। अब x के सापेक्ष, x के सापेक्ष सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अब x के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या आएगा देखो आप, ये आएगा अपने पास में e की घात x, e की घात x का अवकलन e की घात x। अच्छा, e की घात माइनस x का अवकलन क्या होगा, याद करो क्या था, e की घात माइनस x का अवकलन था माइनस e की घात माइनस x, तो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे बेटा, प्लस, ये आ जाएगा, और x यहां आएगा dt और बटे dx। अब e की घात x प्लस e की घात माइनस x और dx बराबर dt, ये हो गया। प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर क्या दिखाई दे रहा है बेटा कि i बराबर, इसकी जगह तो आ गया अपने पास में dt और बटे में t, ये हो गया dt और बटे में t। अब एक बटा t क्या आ जाएगा, log t मॉडुलस में मापांक लगा के, और प्लस c, i बराबर log, इसको क्या लिख सकते हैं बेटा, e की घात x और माइनस e की घात माइनस x प्लस c। ये है साहब, अपने को कई जगह पर तरकीब भी लगानी पड़ेगी। तरकीब लगाई थी ना अपन अंशवार में e की घात x का भाग लगाकर, ठीक है। थोड़े से कठिन प्रश्न है ये, देखिए आप, ये भी बड़ा मजेदार प्रश्न है। ये कहा जा रहा है कि साहब इस फलन का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। अब देखने में बड़ा भयानक सा दिख रहा है, लेकिन करेंगे साहब, भयानक है तो क्या है, करना तो है। I बराबर ये आ गया अपने पास में एक माइनस एक बटा एक्स की घात दो, ई की घात x प्लस एक बटा एक्स, ये घात में है, और डी एक्स, एक्स के सापेक्ष समाकलन कर रहे हैं। यहां पर मानने जैसी बात आती है तो मानेंगे भैया इसको, क्यों मानेंगे इसको, होना चाहिए था ई की घात x, लेकिन यहाँ x प्लस एक बटा एक्स है। अच्छा, जिसको मानते हैं उसका अवकलन जरूर होना चाहिए फलन के अंदर, तो इसका अवकलन है क्या, देखते हैं, ये है वैसे तो यहां पर माना, माना कि x प्लस एक बटा x बराबर t, ये आ गया x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा? X के सापेक्ष अवकलन करने पर एक, और एक बटा x का अवकलन माइनस एक बटे x के घात दो, ये आ गया डी टी और बटे डी एक्स, ये आ गया एक माइनस एक बटे एक्स की घात दो और डी एक्स बराबर डी टी, ये हो गया। अब प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर ये लाइन जरूर लिखना बेटा, अन्यथा नंबर कट सकते हैं। प्रतिस्थापन करने पर क्या हो जाएगा? I बराबर यह आ गया e की घात t और एक माइनस एक बटा एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह क्या आ रहा था बेटा? डी टी। अब I बराबर e की घात t का समाकलन e की घात t प्लस सी। अब t जो है वो अपन ने माना था, तो इसकी जगह क्या आ जाएगा? E x प्लस एक बटा एक्स, यही है, और प्लस सी। ये आ गया साहब इसका आंसर। कितना आसान काम था, है ना? मजा आ रहा है। और देखो ये वाला प्रश्न देखो आप, सेक की घात चार एक्स और अंडर रूट में आ रहा है टेन एक्स, सेक की घात चार एक्स और अंडर रूट में टेन एक्स। आज जितने भी सवाल हो रहे हैं ये सब अधिक अंक भार वाले हैं, मतलब पांच पांच नंबर के भी आ सकते हैं, तीन नंबर, पांच नंबर, और ज्यादा आ जाए तो सात नंबर में भी आ जाए। तो इसलिए जरा ध्यान से देखिएगा। हल आई बराबर ये है साहब सेक की घात चार एक्स और बटे में अंडर रूट टेन एक्स, ये हो गया साहब। अब यहां मजा नहीं आ रहा सब कुछ, किसको मानूं क्या है सब। तो आई बराबर, अच्छा इस सेक की घात चार को मैं ऐसे लिख दूं तो कोई दिक्कत है क्या बेटा? देखो आप, और बटे में under root tan x d x, कोई दिक्कत? लिख सकते हैं साहब। घात चार है तो अपन ने क्या काम करा, सेक की घात दो गुणा सेक की घात दो, ठीक है। सेक की घात चार एक्स है तो अपन ने इसको क्या लिखा, सेक की घात दो गुणा सेक की घात दो, ठीक। अब अंडर रूट टेन एक्स, इस टेन एक्स को अगर टी मानता हूं तो sec square x d x आ जाता है। अब इसका क्या करूं, तो इसको मैंने टेन में बदल दिया साहब, ठीक है, यहाँ पर क्या आ जाएगा साहब? One plus tan square x, sec square x की जगह क्या लिख दिया? एक प्लस टेन स्क्वायर एक्स, और यहाँ पर आ गया सेक स्क्वायर एक्स और बटे में अंडर रूट टेन एक्स और डी एक्स। ध्यान से देखो आप, अब यहां मानने जैसी कौन सी चीज दिखाई दे रही है भैया? टेन एक्स। तो मैंने क्या काम करा कि माना माना टेन एक्स बराबर टी, माना टेन एक्स बराबर टी। अब x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा? अवकलन करने पर सेक स्क्वायर एक्स और बराबर dt बटे dx, क्योंकि टेन एक्स का अवकलन क्या होता है? सेक स्क्वायर एक्स। ये आ गया अपने पास में सेक स्क्वायर एक्स dx बराबर dt। अब प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर ये लाइन जरूर लिखनी है, प्रतिस्थापन करने पर तो i बराबर, देखो आप इसकी जगह तो क्या आ जाएगा dt, ये आया एक प्लस t की घात दो और बटे में अंडर रूट टी और dt, ये हो गया। ठीक है बेटा, i बराबर ये आ गया अपने पास में t की घात माइनस एक बटा दो है ना, और प्लस ये आ गया t की घात तीन बटे दो और dt। कोई दिक्कत भाई? दो में से एक बटा दो घटाओगे तो क्या बचेगा? डेढ़, और डेढ़ का मतलब तीन बटा दो। अब साहब आगे बढ़ते हैं, यहां पर i बराबर यह आया कितना के साथ t की घात माइनस एक बटा दो प्लस t की घात तीन बटा दो, इसका समाकलन करने गए। अब इससे ज्यादा सरल नहीं हो रहा भाई, तो ये आ गया t की घात माइनस एक बटा दो प्लस एक माइनस एक बटा दो प्लस एक, फिर प्लस t की घात तीन बटा दो प्लस एक, तीन बटा दो प्लस एक और प्लस सी, ये आ गया। अब साहब आई बराबर यहां बचा दो और ये आ गया अंडर रूट टी। ठीक है, ये आया अपने पास में पांच बटा दो, तो ये हो गया दो बटे पांच और टी की घात कितना आ गया पांच बटे दो प्लस सी।
अब आई बराबर बेटा t किसको माना था अपन ने, टेन एक्स को, तो ये आ गया टेन एक्स प्लस दो बटे पांच और टेन एक्स इसकी घात पांच बटे दो प्लस सी। ये हो गया, कितना आसान काम था। ठीक है, और देखते हैं, मजा आ रहा है बेटा, बढ़िया प्रश्न है। ये देखो आप, अरे भाई टू गुड, डैम गुड, मजा आ जाएगा इस प्रश्न को करना। यहां पर हल आई बराबर ये है x की, की घात में e माइनस वन प्लस e की घात x माइनस एक और बटे में x की घात e प्लस e की घात x और dx, ये आ गया सर। ठीक है, इसका अपने को समाकलन करना है, x के सापेक्ष करना है, dx लग रहा है तो। अब बात आती है कि देखने में बड़ा भयानक सा लग रहा है, यहां पर क्या है, अचर की जगह पे इन्होंने e डाल दिया। अब e डालते ही क्या है, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, भाई यहाँ n होता, पांच होता, चार होता तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन e आते ही थोड़ा सा दिक्कत करता है साहब, डरना नहीं है अपने को। तो यहां पर मानते हैं साहब, माना क्या मानू साहब कि x की घात e प्लस e की घात x बराबर मान लिया मैंने t, x की घात e प्लस e की घात x बराबर मान लिया t। अब x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर x के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, इसका देखो आप, ये आएगा e, भाई n का काम कर रहा है तो e और x की घात e माइनस ए, फिर यहां पर प्लस e की घात x का अवकलन e की घात x, फिर आ जाएगा t का dt और बटे dx। अब देखो आप ये e और यहां है e की घात x, तो इन दोनों में से मैं e कॉमन ले लेता हूं, ये कॉमन, तो क्या बचेगा, ये तो x e की घात माइनस एक, यहां से एक कम हो गया तो ये हो गया e की घात x माइनस एक dx और बराबर dt। ये हो गया अपने पास में x e की घात माइनस x e की घात x माइनस एक और साहब dx।
बराबर डी टी और बटे ई, ये हो गया। अब जरा देखो आप, कभी इसको देखो और कभी इसको देखो, तो क्या दिखाई दे रहा है कि भैया यहां पर प्रतिस्थापन किया जा सकता है। तो क्या करा अपन ने, प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर आई बराबर उसकी जगह पे तो आया dt बटा ई और एक बटा टी dt बटे ई। ये ई जो है ये अचर है, कांस्टेंट, तो भैया ये तो आ गया बाहर, और एक बटा टी का समाकलन हो गया log t base e plus c। अब i बराबर एक बटा ई लॉग, अच्छा यहां पर t किसको माना था आपने, यहां माना था x की घात e प्लस e की घात x और प्लस c, ये हो गया सर। कितना आसान सवाल है। ये मापांक में आता है, समाकलन जो होता है उसमें लॉग काय में आएगा, मापांक में, प्लस का होता है, धनात्मक। ठीक है बेटा, आगे देखिए आप, ये जो है पूरी ताकत रखते हैं एक मेजर क्वेश्चन आने की, मतलब इस तरीके का क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में आने की पूरी ताकत रखता है, आपको बहुत अधिक नंबर दिलाएगा, ध्यान देख से देखना है। इसमें केवल एक बात याद रखनी है कि जो हर है उसके जैसी ऊपर शकल बनानी है आपको, हर जो दे रखा है उसके जैसी शक्ल बनानी, तो देखें कैसे बनेगी। ठीक है, आइए आप आई बराबर हल, आई बराबर ये है अपने पास में साइन x माइनस ए और बटे में साइन x प्लस ए और डी एक्स, ये आ गया। अब आई बराबर यहां पर देखो आप x प्लस ए बनाना है, क्योंकि मेरे को t वगैरह कुछ मानना है। अब वैसे तो इसको t मानो तो ये आ ही नहीं सकता, क्योंकि ये क्या है, कोण का रूप ले लिया इसने। तो यहां पर क्या काम करा मैंने, एक तरकीब लगाई साइन और इसको लिखा x प्लस ए और साहब यहां पर कर दिया माइनस के दो ए, ये देखो आप, और बटे में यह आ गया साइन x प्लस ए, ठीक है, और डी एक्स, ये हो गया।
ठीक सर। अब क्या काम करते हैं, आई बराबर, आई बराबर यहां पर मैंने सूत्र लगाया साइन ए माइनस बी का। साइन ए माइनस बी क्या हो जाएगा बेटा, ये आ गया साइन एक्स प्लस ए और कॉस दो ए, फिर minus cos x plus A और साइन दो ए, है ना, और बटे में, और बटे में साइन, साइन एक्स प्लस और डी एक्स, ये आ गया। अब देखो आप, ये इसके नीचे भी आएगा और इसके नीचे भी आएगा, तो यही लिख देता हूं ताकि दिक्कत नहीं आए। आई बराबर ये आ गया अपने पास में, ये इसे कट जाएगा, तो ये आ गया कॉस दो ए और माइनस यहां पर cos A x plus A sine x plus A, ये हो गया कॉट और साइन दो ए, ये तो आ रहा है कॉमन, और कॉट एक्स प्लस ए, ये आ गया साहब, ठीक है, और साहब डी एक्स, ये डी एक्स, ये हो गया, ठीक। अब जरा ध्यान से देखें, आई बराबर ये आ गया अपने पास में कॉस दो ए डी एक्स और माइनस साइन दो ए और भैया cot x plus A D x, ये हो गया, ठीक। आगे बढ़ते हैं अब अपन, यहां पर क्या आ रहा है अपने पास में, जरा ध्यान दें, आई बराबर ये यहां पर था अपने पास में कॉस दो ए डी एक्स और माइनस साइन दो ए और भैया यहां पर है कॉट यानी कि कॉस एक्स प्लस ए और बटे में साइन एक्स प्लस ए और डी एक्स। अब इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां तो मैं मान लूंगा इसका समाकलन, क्योंकि ये क्या है अचर, तो इसका समाकलन क्या हो जाएगा कॉस दो ए गुणा एक्स। बात आ रही है इसकी, ठीक है। तो अब यहां पर क्या काम करा मैंने, माना, माना क्या माना साहब के साइन एक्स प्लस ए बराबर टी, ये मान लिया। अब यहां पर टी मान लिया तो x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा, x के सापेक्ष अवकलन करने पर cos x प्लस ए और dt बटा डी एक्स। तो ये आ गया कॉस एक्स प्लस ए और डी एक्स बराबर डी टी। अब प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर क्या हो जाएगा बेटा? प्रतिस्थापन करने पर आई बराबर, इसका तो समाकलन हो गया कॉस दो ए और गुणा एक्स माइनस साइन दो ए और यहां आ जाएगा अपने पास में डी टी और बटे में डी टी बटे में टी, ये हो गया। अब आई बराबर कॉस दो ए गुणा एक्स माइनस साइन दो ए और ये हो जाएगा लॉग टी मापांक में और बेस ई प्लस सी। अब साहब यहां पर इसमें देखो आप कॉस दो ए गुणा एक्स माइनस साइन दो ए लॉग टी की जगह मान रख दो, क्या है बेटा टी का मान? साइन एक्स प्लस ए, ठीक है, और बेस ई प्लस सी। देखो आप कितना मजेदार और लेंदी क्वेश्चन था, बड़ा भी था, नंबर दिलाएगा आपको, इतना ज्यादा कठिन नहीं है, ठीक है, आसानी से किया जा सकता है। एक और देखते हैं इसके जैसा, जैसे ये है, ये भी बिल्कुल उसी के जैसा है, थोड़ी सी बस अकल लगानी है अपने को, और अकल लगाने में तो अपन एक्सपर्ट हो चुके हैं आप। यहां पर देखो आप हल क्या है, आई बराबर ये है साइन दो एक्स और बटे में साइन एक्स माइनस पाई बटा छ और गुणा साइन एक्स और प्लस पाई बटा छ और डी एक्स, ये दे रखा है। ये क्या है, गुणा है ऐसे, ठीक। अब इसके जैसी शक्ल तो दिखी नहीं रही, मैंने आपको क्या हर जैसी शक्ल बनाओ, अब कैसे बनेगी ये देखो आप। तो यहां पर आई बराबर साइन दो एक्स है, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, देखना जरा, साइन और मैंने लिखा x माइनस पाई बटा छ प्लस एक्स प्लस पाई बटा छ ये लिख लिया। तो बताओ कोई गलती है क्या? मैंने दो एक्स को, दो एक्स को x माइनस पाई बटा छः प्लस एक्स प्लस पाई बटा छः लिख लिया। ये दोनों कट जाएंगे तो क्या बचेगा? दो एक्स। अब ये कहां से आया मेरे को, सपने कहां से आए? क्योंकि मेरे को नीचे जैसी शक्ल बनानी है, इसके जैसी मेरे को ये चाहिए, तभी तो मैं आगे बात कर पाऊंगा। तो मैंने इसको तरकीब नंबर तेरह आइटम नंबर चौदह से ये लिख दिया। अब यहां पर देखिए आप, साइन एक्स माइनस पाई बटा छह और साइन एक्स प्लस पाई बटा छह और dx, ये हो गया। अब यहां पर इसको तो मान लिया मैंने a और इसको मान लिया b। अब ये सूत्र बन गया साइन ए प्लस बी। क्या होता है साइन ए प्लस बी? बच्चा बच्चा जानता है भैया कि साइन ए प्लस बी क्या होता है। लिख देता हूं खैर, चूंकि साइन ए प्लस बी बराबर होता है साइन ए कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी, ये आ गया। ठीक है, तो यहां पर जब मैं ये सूत्र लगाता हूं तो मुझे क्या मिलेगा जरा देखें। ये आ गया आई बराबर, ठीक है, ये हो गया sine x plus x minus pi बटा छह और साहब कॉस एक्स प्लस पाई बटा छह, ठीक है, फिर प्लस और यहां पर आएगा कॉस एक्स माइनस पाई बटा छह और साइन एक्स प्लस पाई बटा छह, है ना, और बटे में यहां पर है साइन एक्स माइनस पाई बटे छह और भैया साइन एक्स प्लस पाई बटा छह, यहां पर भी ऐसे ही बटे में आ जाएगा साइन एक्स माइनस पाई बटा छह और साहब साइन एक्स प्लस पाई बटे छह और डी एक्स। अब देखो आप यहां पर ये अल्लाह को प्यारे हो रहे हैं, यहां पर ये अल्लाह को प्यारे हो रहे हैं। अब यहां क्या बचा बेटा, देखो आप जरा ध्यान से, ये बचा कॉट एक्स पाई बटा छह, यहां पर क्या बचा कॉट एक्स पाई बटा एक्स माइनस पाई बटा छह। तो क्या हुआ अपने पास में आई बराबर, आई बराबर ये आया भैया कॉस x plus pi बटा छ और बटे में साइन x plus पाई बटा छ minus cos x plus sorry minus है ना, माइनस था ना बेटा, पाई बटा छ और बटे में साइन x माइनस पाई बटा छ और डी एक्स। अब यहां पर थोड़ी सी अकल लगाते हुए, आप में तो बहुत है, ठीक है, इसको टी मानेंगे, हो जाएगा कार्यक्रम, इसको टी मानेंगे तो इसका डायरेक्ट आगे चल के अपने आएगा, अपने पास में कॉट एक्स टेन एक्स इनके डायरेक्ट समाकलन के सूत्र बनेंगे। तो इसलिए मैं ज्यादा ताकत ना लगाते हुए यहां बता देता हूं कि इसका जो समाकलन होगा वो होगा लॉग, लॉग साइन और x प्लस पाई बटा छह और वो भी मापांक में, फिर माइनस यहां पर क्या होगा लॉग और साइन x माइनस पाई बटा छह और वो भी मापांक में और प्लस सी। अब ये भी कर सकते हो आप आई बराबर, ठीक है, लॉग और बेटा मापांक में साइन x प्लस पाई बटा छह और बटे में साइन x माइनस पाई बटा छह और प्लस सी। ये हो गया साहब, ठीक है। आगे चल के अपन पढ़ेंगे कि कॉट एक्स का समाकलन क्या होता है, लॉग साइन एक्स होता है। क्योंकि जब मैंने आपको अवकलन पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि लॉग साइन एक्स का अवकलन कॉट एक्स होता है, तो आगे चल के कॉट एक्स का समाकलन लॉग साइन एक्स होगा, वही है साहब, ठीक है। तो पिछली बातों को याद रखा करो बेटा, बहुत काम में आती है। इस प्रश्न को देखिए आप, बड़ा ही मजेदार प्रश्न है, देखने से ही दिख लग रहा होगा आपको कि हल आई बराबर आई बराबर ये दे रखा है अपने को एक और बटे में ये है अंडर रूट और साइन की घात तीन एक्स और साइन एक्स प्लस ए और डी एक्स। अब मुझे क्या है, ये साइन की घात तीन एक्स जो है इसको बाहर निकालना है अंडर रूट के, ठीक है। कैसे निकले भाई, यहां दिखाई नहीं दे रहा, तीन है, अगर दो होता तो साइन एक्स बाहर आ जाता। तो मैंने क्या काम करा, कॉमन ले लिया साइन की घात चार एक्स। अब जब अंडर रूट के इधर साइन की घात चार एक्स आएगा तो वो क्या बन जाएगा, देखो आप देखना जरा ध्यान से, ये आ जाएगा साइन की घात दो एक्स और अंडर रूट में देखना जरा ध्यान से, ये हो जाएगा साइन एक्स प्लस ए और बटे में साइन एक्स। आई बात समझ में नहीं आई? मैंने क्या काम करा कि यहां पर साइन की घात चार एक्स बनाया, तो यहां साइन एक जोड़ा तो एक बटे में लगा दिया तो एक हो गया, तो उसको जब बाहर निकालूंगा तो ये हो जाएगा साइन की घात दो एक्स और एक साइन एक्स, ये रहा। अब ये हो गया एक बटा साइन की घात दो एक्स, तो ये क्या बन गया बेटा, ये बन गया अपने पास में कोसेक, कोसेक की घात दो एक्स और बटे में, इसको ध्यान से देखो तो ये है अपने पास में साइन एक्स और कॉस ए, फिर प्लस, फिर प्लस कॉस एक्स और साइन ए, और यहां पर बटे में साइन एक्स और यहां पर बटे में साइन एक्स, ठीक है ना, और dx। देखो आप क्या मजा आ रहा है। अब साहब ये साइन एक्स है, ये साइन एक्स कट गया, यहां पर ये नहीं कटा, तो क्या बच रहा है अपने पास में, आई बराबर, आई बराबर यहां बच रहा है अपने पास में cosec square x, cosec square x और बटे में अंडर रूट, यहां बच रहा है कॉस ए प्लस और साहब साइन ए और कॉट एक्स dx, ये बच रहा है भैया। ठीक, अब मैं यहां पर टी मानूं, अब मेरे को क्या करना है, टी मानना है, तो यहां पर टी माना मैंने, माना cos A plus sine A और cot A x, cot x बराबर टी। तो x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा, अवकलन करने पर ये जीरो, ये साइन ए बाहर है, कॉट एक्स का अवकलन क्या होता है बेटा, माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, और ये आ गया डी टी बटे डी एक्स। तो यहां से cosec square x d x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस डी टी बटे साइन ए, ये हो गया। अब प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन करने पर क्या हो जाएगा मेरे लाल, प्रतिस्थापन करने पर आई बराबर, ध्यान देना ये है अपने पास में, इसकी जगह माइनस डी टी बटे साइन ए, और ये आ गया माइनस डी टी बटे साइन ए और अंडर रूट के अंदर टी, ठीक है, अंडर रूट में आ रहा है टी, इसको टी माना ना आपने। अब यहां पर अपने पास में आ रहा है आई बराबर माइनस कोसेक ए और साहब एक बटा रूट टी, इसका समाकलन टी की घात माइनस एक बटा दो प्लस एक माइनस एक बटा दो प्लस एक और प्लस सी, ये हो गया। और लक्षण से लिखा आई बराबर माइनस कोसेक ए और यह आ गया दो और साहब under root T plus C. अब आई बराबर यह आ गया माइनस दो कोसेक ए और अंडर रूट टी की जगह पे क्या लिखूंगा बेटा, ये आ गया cos A plus sine A और इंटू कॉट एक्स और प्लस सी, ये आ रहा है साहब। कितना मजेदार प्रश्न है, ठीक है। तो ये वो प्रश्न है जो परीक्षा में ज्यादा अंक बाहर लेके आते हैं, ठीक है। तो इनका रिवीजन जरूर करिएगा, ठीक है। कल अपन नई समस्याओं के साथ, समस्याएं मतलब घर वाली समस्याएं नहीं, नए प्रॉब्लम सवालों के साथ में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।
आशा करता हूं हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊं तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.